हाई फ्रेंग्स हाव अग्यू आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकाया हूं रेडमी 13c 5g मोबाई तो आज की इस वीडियो में हम आपको इसके अन्बोक्सिंग दिखाएंगे और स्पेसिफिकेशन के बारे में इसके बताएंगे तो दोस्तों अगर आप आज के टै सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूं इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन तो यहां पर हमारे पास है रेडमी 13C 5G मुबाइल जो कि आप देख सकते हैं 8GB RAM और 128GB storage के साथ है तो दोस्तों रेडमी 13C जो मुबाइल है powerful 5G Mediatek Dimension 6100 प्लस प्रोसेसर जो की up to 16GB RAM के साथ आता है और आप इसमें देख सकते हैं आपको जो मिल जाता है स्टाइलिस इस्टाट्रेल डिजाइन आपको इसमें देखने में मिल जाता है 50 Megapixel का कैमरा आपको इसमें मिल जाता है और यहां पर आप अगर डिस्पले की बात की जाए तो लार्ज 17.1 cm 6.74 इंचिस की डिस्पले में आपको देखने को मिल जाती है जो की गोरेला ग्लास प्रोटेक्शन के साथ आती है तो अगर इसकी सपोर्ट की बात की जाए तो आपको ड्यूल 5G स्टेंडबाइ सपोर्ट मिल जाता है तो यहां पर अगर बात की जाए तो आपको वन टीवी स्टोरेज तक यानि के वन टीवी तक कर सकते हैं यानि कि आप इसमें वन टीवी की जो है पैंड्राइब या फिर इस्टोरेज इसमें आप इस्टोरेज कर सकते हैं तो कुईक अनलोक साइड फिंगर प्रिंट सेंसर आपको इसमें देखने को मिल जाता है तो दोस्तों चलिए करते हैं स्टार्ट और देखने हैं इसके अन्बोक्सिंग तो यहां पर जैसे हम बोक्स को ओपन करते हैं अब देख लेते हैं इसके अन्बोक्सिंग करके यह देखिए बोक्स में सिर्फ एक पिन है और कोई कवर नहीं है और इसके बाद यहां पर हम देखेंगे यह देखे यूएसबी टाइप सी यहां पर आपको इस मोबाइल में मिल जाती है यानि के यूएसबी और टाइप सी के दौरा आप इसे चार्ज कर सकते हैं और यहां पर आप देख लीजे और इसी के साथ बोक्स में अब जो है इसके बाद कुछ भी नहीं है मोबाइल अभी हम आपको ओपन करके दिखा देंगे पोलेथें से रिमूट करके दिखाएंगे तो हम इसे वापस से रख देते हैं यह पर और यह देखिए यह मोबाइल जो है अगर आप ब 99 रुपे में मैंने जो है एमाजोन से बाई किया है यानि आप भी इसे बाई कर सकते हैं ओनलाइन या फिर ओनलाइन इस्टोर पर जाकर एमाई के आप इसे बाई कर सकते हैं तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स बोक्स में जबर बताएं अगर करें सेर करें कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें करें फन्स एमिल्ग करें प्तार सेर कुल भी न हमारे चैनल का जड़र चैनल क्योंक्राइब करें रिल्कुल भी न रहते हैं